दोस्तों, इस वीडियो के अंदर 7 September को stock bonus and dividend देने वाले 10 Stocks को मैं आप लोगों के लिए कवर करने जा रहा हूं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है बैंको प्रोडक्ट्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 515 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 14 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है बी एंड ए लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 301 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.50 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एक्सेल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 951 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 11.25 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Gujarat state fertiliser and chemicals limited. इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 177 रुपीस के ऊपर में चल रहा है और कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 10 रुपीस का। डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है जेटीएल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 417 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में आपका जो एक स्टॉक है वो दो Stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। आप ये भी कह सकते हो आपके पास में इस कंपनी के जितने भी Stocks हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस stock bonus को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है केम्प एंड कंपनी लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 1001 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 12 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कोपरान लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 236 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 3 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है मैजडा लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 1003 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 14 रुपीस का एंड डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है मित्सु केमप्लास्ट लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 185 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.20 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है मल्टी बेस इंडिया लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 251 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ September की होने वाली है।
अब अगर आपको इनमें से किसी भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इनके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा, यानी कि सेवेंथ ऑफ September से पहले पहले आपको इन्हें परचेस करना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही दस स्टॉक्स थे जो कि सेवेंथ ऑफ September को stock bonus and dividend देने वाले हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.